Zade Plant crassola ovata, अगर इसके बारे में आपको जानकारी चाहिए तो आप इस वीडियो में बने रहिएगा। मैं इसमें बताऊंगी आपको इसकी Topiary कितनी आसानी से आप बना सकते हैं अगर आप बिगिनर्स भी हैं तो, और इसके प्रोपोगेशन और किस तरह से caretips है पूरे आज के वीडियो में आपको बताऊंगी मैं। देखिए ये मेरा zade plant है, इसको मैंने एक स्टिक से सपोर्ट दिया हुआ था इसके सारी बिखरी हुई ब्रांचेस को। तो देखिए एक ही प्लांट है, उसमें कई सारी शाखाएं नीचे से निकल रखी हैं और सारी बिखरी पड़ी हैं, क्योंकि मैंने इसको कोई भी कटिंग वगैरह कोई शेप नहीं दिया। तो आज मैं इसको शेप देने वाली हूँ। देखिए इसकी कुछ तीन चार टहनियों को मिला के मैंने इस तरह से एक साथ कर लिया है। कैसे किया है आपको बताती हूँ इनको बना करके। तो बहुत सारी ब्रांचेस है, उनको मैं बिना कटिंग किए हुए ऐसे ही सिंपल तरीके से बिल्कुल मैं बेनी बनाऊंगी। जिस तरह से चोटी बनाते हैं ना, तो उस तरह से बनाऊंगी मैं एक साथ करने के लिए। तो देखिए इस तरह से दो तीन ले करके, और काफ़ी अच्छी तरह से इसकी ग्रोथ हो रखी है इस प्लांट की। और मैं इसको नर्सरी से ख़रीद करके लाई थी फ्रेंड्स। छोटा सा प्लांट था जब लेकर के आई थी, और अब काफ़ी घना और बड़ा हो चुका है। एक ही टहनी का एक ही ब्रांच था इसमें। तो इस तरह से देखिए मैंने इसको बनाने की पूरी कोशिश की है। तो देखिए तैयार हो चुका है, दो दो पार्ट्स बन चुके हैं। ऐसे ही मैं जितने भी बिखरे हुए पार्ट्स हैं सबको ऐसे ही बनाऊंगी पूरी अच्छी तरह से। बेनी बना बना करके ही, कटिंग करके भी कर सकते हैं अपनी अपनी इच्छा से, जैसे मन चाहे आप दिमाग में इमेजनरी करिए और उस तरह से इसको बनाइए। देखिए इस तरह सारे पार्ट्स को मैं अलग अलग करके सेपरेट करके दो दो तीन तीन टहनियों को लेकर के जो एक ही शाखा में निकली हुई है उसको गुच्छे में बना रही हूँ बेनी कर करके। तो फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो अच्छा लगेगा तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, न्यू है तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर ले ताकि मुझे और मोटिवेशन मिले। तो क्योंकि कुछ भी काम हम लोग करते हैं तो आपके साथ शेयर करते हैं, अच्छा लगता है। तो देखिए इस तरह से मैंने इसकी सारी बेनी कर ली है और इसको मैं एक साथ सबको रस्सी से बांध रही हूँ। इसको वायर से भी बांध सकते हैं आप, सिल्वर वायर बहुत अच्छा होता है इनको इस तरह से Topiary बनाने के लिए। तो मैं इसको रस्सी से बांध रही हूँ, रस्सी यानी सुतली धागा जो होता है उससे बांध रही हूँ, वो बहुत अच्छा होता है। मेरे मैं उन उसको बेस्ट समझती हूँ किसी भी प्लांट को बांधने के लिए, क्योंकि वो पानी भी एब्जॉर्ब कर लेता है। तो देखिए इस तरह से अलग बहुत हैवी हो रहा है, तो मैं दो दोनों शाखाओं को एक साथ इस तरह से बांध रही हूँ ताकि एक साथ हो जाए, अलग-अलग ना बिखरे वो। तो देखिए मैंने इस तरह से बांध दिया है दोनों साइड में और स्टिक का सपोर्ट दे दिया है ताकि नीचे की तरफ ना लुढ़के ये।
Topiary मतलब कि कुछ भी शेप देना, आप अपने इमेजनरी से कोई भी आकार दे दीजिए इसको, चाहे पिकॉक का, डॉल का, बटरफ्लाई, स्क्वायरल, किसी भी आकार में देना है। तो देखिए मैं ऐसे सिंपली बना रही हूँ और एक तरफ काफ़ी घना है, काफ़ी मोटा है, एक तरफ पतला है। तो मैं इसको as a peacock, as a squirrel, आप कुछ भी बोलिए, लिजर्ड भी लग रहा है देखने में, डायनासोर भी लग रहा है। तो अभी इसका कोई शेप नहीं है, मैं बस रैंडमली ऐसे ही बना रही हूँ और धागा से बांधते जा रही हूँ जहाँ जहाँ पे इसकी ब्रांचेस अलग अलग से निकली हुई लग रही है। zade plant बहुत HARDY PLANT होता है और लेकिन इसकी जो ब्रांचेस होती है बहुत सॉफ्ट होती है। इसको जिधर चाहो आप उधर मोड़ सकते हो, अपने आकार के अनुसार ढाल सकते हो, इसलिए इसकी Topiary बनाना बहुत ही इजी होता है। तो आपको मैं बोलूँगी अगर आप Topiary बनाने के शौकीन हैं तो सबसे स्टार्टिंग आप zade plant से करिए फ्रेंड्स, बहुत ईजीली बन जाता है। तो देखिए दो पार्ट मैंने बना लिया और इसको मैं लकड़ी के सपोर्ट से दोनों साइड ही मैंने दे दिया है। और फिर मैं जहाँ जहाँ मुझे इसकी ब्रांचेस एक्स्ट्रा लग रही मैं उसको कट नहीं कर रही हूँ। कट भी कर सकते हैं लेकिन मैं कट नहीं कर रही हूँ, मैं उसको धागे से ही बांधते जाऊँगी और बाद में जहाँ पे एक्स्ट्रा लगेगा उसको कट करूँगी मैं। तो इसकी Topiary तो आप किसी भी साइज़, किसी भी आकार से बना सकते हैं और इसका बोनसाई बहुत अच्छा बनता है फ्रेंड्स। बोनसाई भी इसका जितना सुंदर इसकी Topiary देखने में लगता है उतना ही सुंदर इसका बोनसाई लगता है बनाने में। तो मैं चाहती तो इसको बोनसाई भी बनाती, इसकी बहुत सारी ब्रांचेस निकल रखी थी, कट कट करके मैं बोनसाई बना सकती थी, लेकिन नहीं, मैंने सोचा कि मैं इसकी Topiary बनाऊंगी। तो देखिए कितना सुंदर लुक एज ए स्क्वायरल भी लग रहा है। तो आप लोगों को कौन सा लग रहा है देखने में, अभी बन करके जो तैयार होगा आप लोग ज़रूर से मुझे कमेंट करके बताइएगा फ्रेंड्स कि आपको कैसा लग रहा है, ये ऐसे नीचे अच्छा लग रहा है कि ऊपर अच्छा लग रहा है। तो मैं देखिए जो पूरे पार्ट को मैं बांध रही हूँ। और मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूँ फ्रेंड्स कि जो ये Topiary बन रहा है देखने में बहुत इजी लग रहा है, लेकिन बनाने में मुझे थोड़ा सा प्रॉब्लम लग रहा है क्योंकि मैं इमेजनरी कर रही हूँ कैसे बनाऊँ कैसे नहीं बनाऊँ, किधर को करूँ किधर को ना करूँ, क्योंकि मेरा ये फर्स्ट Topiary बन करके तैयार हो रहा है। मैंने फर्स्ट टाइम बनाए हैं यार, बहुत ही मैं एक्साइटेड हूँ, बहुत अच्छा लग रहा है मुझे अपनी काबिलियत पर, अपनी कामयाबी पर। देखिए बहुत अच्छा बन करके तैयार हुआ है। अब मैं इसकी जहाँ जहाँ से एक्स्ट्रा लग रहा है मैं इसकी पिंचिंग करते जा रही हूँ, यानी कटिंग करते जा रही हूँ। और जितना कटिंग करेंगे इतना उतना ही ये घना बनते जाएगा। अभी कुछ दिनों के बाद में बहुत सुंदर लगेगा और मैं बाद में इसकी शेप चेंज कर दूँगी। मुझे जैसा जैसा ये बढ़ता नज़र आएगा वैसा वैसा मैं शेप चेंज करूँगी। मैं तो चाह रही थी कि पीकॉक बनाऊँ, लेकिन अभी मैं स्टार्टिंग है तो धीरे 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 मैं इसका शेप अपने अकॉर्डिंग ढालते जाने की कोशिश करूँगी।
तो फ्रेंड्स, आपको कैसा लग रहा है ज़रूर से बताइएगा कमेंट में। और अभी मैं आपको और भी दिखाऊंगी मेरे zade plant है कितने सारे, मैंने कैसे कैसे बनाए हैं उनको। देखिए ये जो कटिंग्स है इनको फेंकूंगी नहीं, इनको भी मैं प्रोपोगेशन करूंगी, उनको कटिंग्स को लगा दूंगी मैं। तो उससे पहले मैं इसकी जो जितनी मिट्टी खाली है उसको फिल कर दूंगी। और इसमें मैं, मेरे पास में नीम खली ख़त्म हो चुका है और साफ फंजीसाइड भी ख़त्म हो चुका है, तो मैं इसमें एंटीबायोटिक के लिए ये जो फंगल इन्फेक्शन भी ना हो मिट्टी में, मैंने इतना हिलाया डुलाया इसको, तो एंटी फंगल का काम करेगा, एंटीसेप्टिक का भी काम करेगा। तो हल्दी डाल रही हूँ मैं। हल्दी बहुत ही नेचुरल एंटी फंगल का काम करता है फ्रेंड्स, हर घर में मिलेगा, उसको ज़रूर हर पौधे में यूज़ करिए। तो देखिए मैंने पानी स्प्रे कर दिया। अब इसको मैं ऐसे ही कुछ दिन थोड़ा, क्योंकि नीचे से इसका रूट भी थोड़ा हिल चुका है, तो दो चार दिन में थोड़ा सेमी शेड में रखूँगी, उसके बाद में मैं इसको ब्राइट सनलाइट में रखूँगी फ्रेंड्स। और अभी आपको मैं दिखाऊँगी कि मेरे पास और कितने सारे zade plant मैंने किस किस की Topiary बनाई है, कैसी बनाई है। तो देखिए पानी देने के बाद में ये हाल है, इस तरह से लुक दिख रहा है। अभी कुछ दिनों के बाद में पूरा घना बनेगा तब और सुंदर लगेगा। देखिए जितनी भी कटिंग्स थी मैंने सब इस कटिंग्स को इस छोटे छोटे बॉल है इनमें लगा दिए हैं। ये बहुत जल्दी ही इसमें सात आठ दिन दस दिन के अंदर में इसमें रूट्स आ जाएंगे, कोई पंद्रह दिन ले लेगा। तो देखिए फ्रेंड्स अभी ये छोटा सा आप देख रहे हो एक चाय की कप है, इसमें मैंने ये कटिंग्स लगाई थी और ये छोटे से प्लास्टिक एक कटोरी है, इसमें मैंने पेंट किया था, कटिंग्स लगाई थी, आपके साथ शेयर किया था, मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगी। तो ऐसे ही था ये रैंडमली, फिर मैंने इसको ना एक तार दे करके इस तरह से एक Topiary बनाने की कोशिश की है। देखिए कितना प्यारा लग रहा है छोटी सी कटोरी में। और देखिए ये मिक्सर ग्राइंडर का ढक्कन है, जो छोटा वाला मिक्सर जार होता है ना उसका, उसमें भी मैंने कटिंग्स लगाई थी, इसको भी मैंने पेंट किया था दोनों को साथ में ही। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक डालूंगा, आप ज़रूर से देखिएगा फ्रेंड्स। और इस तरह से इसकी भी एक कटिंग है, इतनी अच्छी चल पड़ी है कटिंग्स। और ये मिक्सर ग्राइंडर, इसमें मैंने जब पेंट किया था और कटिंग्स लगाई थी, कुछ प्लांट्स लगाए थे, तो उसके बाद में अब मैंने इसमें zade plants की कटिंग्स लगा ली है। ये भी प्लास्टिक का डब्बा है, इसमें भी मैंने कटिंग्स लगाई हैं और बहुत अच्छी तरह से चल पड़े। तो इसका मैं बनाऊंगी ये बोनसाई, तो इसलिए मैंने अब इसको छेड़ा नहीं है, बोनसाई बनाने की कोशिश करूंगी इसको। ये भी डब्बा है एक, तो इसमें भी देखिए मैंने कटिंग्स लगाई हैं zade plant की सारी। और एक छोटा सा दही का हंडी था, प्लास्टिक वाला जो दही का होता है, उसमें प्लांट्स लगा था, नीचे टूट गया था, तो उस पार्ट में भी मैंने zade plants की कटिंग्स लगा दी है। और देखिए ये किए, इसको मैंने Topiary बनाने की कोशिश की है। एक एक ही प्लांट था, मैंने एक जो मेरे थर्माकोल में मैंने लगाया था फ्रेंड्स, तो उससे मैंने निकाल करके इसमें लगाया था और दो नीचे से रस्सी से बांध दिया है एक ही प्लांट को, और वायर से इस तरह से सेप दिया है।
और देखिए इस तरह से इसकी आप छोटी से छोटी जितनी भी बार पिंचिंग करेंगे उतना घना होगा प्लांट। और ये पिंचिंग किए हुए पार्ट्स को फेंकना नहीं है, आप ऐसे ही मिट्टी में डाल दें, हल्की सी भी इसके ऊपर मिट्टी की परत पड़ जाएगी तो ये अपने आप ही प्रोपगेशन हो जाएगा। तो इस तरह से ये छोटे छोटे पिंचिंग किए हुए पार्ट्स को भी नहीं फेंकना है, क्योंकि हम लोग प्लांट्स लवर जो होते हैं ना बहुत लालची होते हैं और बहुत कंजूस होते हैं एक मायने में देखा जाए तो। हम लोग छोटी छोटी कटिंग भी नहीं फेंकते हैं। और देखिए ये मटके में मैंने पेंट किया था, उसके बाद में इसमें मैंने प्लांट्स, ये जो zade Plant लगाया था कैसे किया था इसका भी मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूँगी, ज़रूर से आप लोग देखिएगा फ्रेंड्स। ऊपर आई बटन में भी लिंक डाल दूँगी, तो ज़रूर से आप चेकआउट करिएगा। डिस्क्रिप्शन में बहुत सारे प्लांट्स आपको देखने को मिलेंगे, उसमें कैसे मैंने प्रोपोगेशन किया है। और देखिए इसको मैंने जब से लगाया था इसको ना मैंने कुछ शेप नहीं दिया है, जैसा था एज it ही ऐसा है। तो अब इसको भी मैं Topiary Bonsai क्या बनाऊंगी सोचूंगी बाद में। देखिए इसमें भी मैंने ऐसे ही कटिंग्स लगाई हैं तो बहुत अच्छी तरह चल पड़ी है मेरी सारी कटिंग्स। देखिए ये थर्माकोल का बॉक्स में भी जब मैंने थर्माकोल तैयार किया था, सेरेमिक पेंट का इसका थंबनेल है फ्रेंड्स, तो बहुत अच्छी तरह से इसमें कटिंग्स चल पड़ी हैं, आप उसको भी ज़रूर देखिएगा। और थर्माकोल में कोई भी प्लांट लगाइए बहुत अच्छी तरह चलते हैं। तो इसको मैंने एज आ देखिए चारों तरफ से घेर दिया है, रस्से से बांध दिया है, बीच में स्टिक लगा करके। और देखिए एक ये जो प्लांट आप प्लास्टिक के उसमें देख रहे हैं, प्लास्टिक का पॉट है फ्रेंड्स, इसमें मैंने सबसे फर्स्ट Topiary बनाने की कोशिश की थी इसमें मैंने, लेकिन नहीं बनाया मैंने, क्योंकि मैंने इसको छोटे-छोटे टुकड़े जो होते हैं ना, छोटे-छोटे जो कटिंग्स होते हैं वो भी साइड साइड से लगा दिया था, बहुत सारे हो चुके हैं। तो देख सकते हैं आप ये वायर, इधर से मैंने वायर लिया था और दो बड़ी-बड़ी इसकी जो स्टेम होती हैं zade Plant की, उसको लपेट दिया था और ऐसे ही छोड़ दिया था मैंने इसको। इसके साइड साइड में जितने भी छोटे-छोटे कटिंग्स लगाए थे वो बढ़ गए, तो मैंने छोड़ दिया कि इसको मैं बाद में कुछ और शेप दूंगी। देखिए इसमें भी मैंने कुछ और प्लांट लगाया था कटिंग से, अब मैंने इसमें zade Plant लगा दिया। सिर्फ एक ही zade Plant मैं खरीद करके लाई थी। एक तो मैं दो से तीन इंच की छोटी सी ब्रांच मैं अपने फ्रेंड के घर से लेकर के आई थी, उसको लगाया था मैंने, और एक जो नर्सरी से ख़रीद करके लाई थी। और उसके बाद में देखिए मेरे गार्डन में पूरे zade Plant की बहार आ चुकी है। देखिए इस पॉट में आप जो देख रहे हैं ना, ये दोनों थर्माकोल में से किसी एक में था, मैं भूल गई हूँ, उसको उखाड़ कर, वो भी मैंने कटिंग से ग्रो किया था, उसको उखाड़ करके मैंने इसमें लगा दिया है। देखिए अब जो इसमें है ना ऊपर ऊपर जो जितने जो नई नई दो दो पत्तियां होती है ना, उसको कट करना है, चाहे हाथ से पिंचिंग कर लीजिए, चाहे कैंची सीजर से, किसी से भी आप कटर से कट कर लीजिए। जितना कटिंग करेंगे उतना ये घना बनते जाएगा, उतना इसकी ग्रोथ अच्छी तरह से होगी। तो इसको घना बुशी लंबा ग्रोथ करने के लिए यही तरीका है, कटिंग करते जाइए उतना वो नई नई ब्रांचेस मिलेंगे और आपको नए नए पेड़ भी मिल जाएंगे। और इस प्लांट को केयर करने के लिए कोई भी केयर करने की ज़रूरत नहीं, मैं तो बोलूँगी इसको कम से कम धूप में रखना बहुत ज़रूरी है। इंडोर प्लांट नहीं है, आउटडोर प्लांट है। इंडोर रखते हैं कई लोग, लेकिन ये सकुलेंट वेराइटी का होने के कारण कुछ दिन तो सर्वाइव करेगा, बट उसके बाद में ये मर जाएगा। तो इसलिए इसको कम से कम तीन से चार घंटे की धूप देना बहुत ज़रूरी है। ग्रीन नेट के नीचे भी रख सकते हैं आप। और इसके लिए वेल ड्रेन सॉइल होना चाहिए, चिपचिपी एकदम चिकनी मिट्टी नहीं होना चाहिए। वेल ड्रेन सॉइल मीन्स कि रेत मिला हुआ होना चाहिए मिट्टी में, पानी डालो नीचे से, ऊपर से पानी डालो, नीचे से पानी निकल जाए, इस तरह से वेल ड्रेन सॉइल होता है फ्रेंड्स। बहुत ही ईजी टू केयर प्लांट है ये, इसको अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करिए। ग्रीनरी तो ग्रीनरी रहेगा आपके घर में, और आप अपने मन चाहे शेप से इसको कोई भी नक्शा दे सकते हैं इस प्लांट को। साइज़ आप देख सकते हैं, आपके पास पॉट नहीं है तो छोटे छोटे कोई भी कप हो, प्लास्टिक की कटोरी हो, किसी में भी आप इसको propagate कर सकते हैं, छोटी सी कटिंग से भी। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको आज की वीडियो Topiary? अच्छी लगी होगी तो लाइक ज़रूर करिएगा, कमेंट ज़रूर करिएगा और ज़रूर से बनाइएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।